Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है और मैं उम्मीद करता हूं इस कोरोना नामक महामारी में आप सभी बिल्कुल स्वस्थ होंगे, आप इस रोग से बचे हुए होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे से घरों में रह करके संपन्न हो रही होगी। हम प्लस टू कक्षा की इतिहास की पाठ्यपुस्तक का अध्याय नंबर एक की आज शुरुआत करने जा रहे हैं और हमारे पाठ का नाम है ईंटें, मनके और अस्थियाँ, हड़प्पा सभ्यता। यहाँ ये जान लेना बड़ा आवश्यक है कि ईंट, मनके और अस्थियाँ ये क्या हैं। ये सारी की सारी पुरातात्विक वस्तुएं हैं। कौन सी वस्तुएं हैं? पुरातात्विक वस्तुएं। इतिहास को जानने के हमारे पास दो महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। एक स्रोत होता है हमारे पास पुरातात्विक और दूसरा हमारे पास होता है साहित्यिक, जिनके जरिए हम इतिहास को जानते हैं। और जब मानव पढ़ा लिखा नहीं था या मानव ने पढ़ना लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन उस लिपि को हम पढ़ नहीं पाते हैं आज, क्योंकि वो बहुत प्राचीन काल की लिपि थी और उस लिपि के अवशेष केवल मात्र हमें अभिलेखों में मिलते हैं और उनको पढ़ पाना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो फिर मानव जो है उस समय जो पुरातत्व हमें मिलते हैं उनके ऊपर जो लिपि लिखी गई जिसे वो पढ़ पाता है उससे हम इतिहास को जान पाते हैं, या फिर जो इमारतें उस समय हमें मिली उन इमारतों के निर्माण में जो सामग्री लगी हुई है उसके ज़रिए, या उन इमारतों के जो दीवार है उसके ऊपर जो चित्र होते हैं उनके ज़रिए मानव जो है प्रयत्न करता है अतीत के पुनर्निर्माण का। जो इतिहास बीत चुका है उसको दोबारा जो है पुनर्निर्मित करने का वो व्यक्ति प्रयास करता है। तो उसी प्रयास में ईंट, मनके और अस्थियाँ ये हमारे पुरातात्विक जो है तत्व हैं, जिनके जरिए हम यहाँ एक भारत की महान सभ्यता हड़प्पा सभ्यता का अवलोकन करेंगे कि ये हड़प्पा जो सभ्यता है ये क्या थी, कब से कब तक ये फैली थी और इसका क्या औचित्य था। तो मैं थोड़ा सा आपको ज्ञान के लिए बता दूं कि 1860 के दशक में लाहौर तक जो रेल लाइन बिछाई जा रही थी लाहौर रेल लाइन जब बिछाई जा रही थी तो उस दौरान 1860 के दशक की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ, अठारह सौ छप्पन के आसपास का वो समय था। तो उस दौरान खुदाई से कुछ ईंटें मिली, लेकिन उस टाइम के जो इंजीनियर थे वो उन ईंटों के महत्व को जो है पहचान नहीं पाए कि ज़्यादा हम यहाँ खुदाई करेंगे, हो सकता है कि हमें यहाँ और भी जो है इमारतों के अवशेष मिले, दीवारें मिले और भी ईंटें मिले। लेकिन उन्होंने उस, उन ईंटों का जो पुरातात्विक जो महत्व था उनकी तरफ उन्होंने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, वो अनभिज्ञ थे बिल्कुल, और उन्होंने जो है उस स्थान को जो है वैसे ही छोड़ दिया। लेकिन 1921 के अंदर दयाराम साहनी नाम के भारतीय ने इस स्थान की जो है दोबारा खुदाई करवाई और उसके ईंटों के महत्व को उसने समझने का प्रयत्न किया, और उसका असर ये हुआ कि उस स्थान के ऊपर हमें एक बहुत बड़ा जो है स्थल मिला, और वो स्थल था हड़प्पा। और उस हड़प्पा की खोज ने ही एक नई सभ्यता का जन्म कर दिया भारत के अंदर, और वो थी हड़प्पा सभ्यता। इसका नामकरण इसी कारण से जो है हड़प्पा सभ्यता रखा गया था, क्योंकि इसका सबसे प्राचीन जो है खुदाई के दौरान प्राप्त किया गया जो नगर था वो हड़प्पा था। तो दयाराम साहनी ने 1921 के अंदर भारतीय इतिहास के अंदर एक क्रांति ला दी, और हम भारतीय इतिहास को मानते थे वैदिक संस्कृति से। किससे मानते थे? वैदिक संस्कृति से, कि भारत के अंदर जो है मानव का जो उदय है वो कब से हुआ? मानव का उदय वैदिक संस्कृति से हुआ। लेकिन वैदिक संस्कृति से पहले भी भारत के अंदर मानव का उदय था, भारत के अंदर एक विकसित सभ्यता का जन्म हुआ था। इसने क्या किया, भारतीय इतिहास को 4000 साल और पीछे कर दिया। 4000 साल हम कहाँ चले गए, पीछे चले गए। और हमें बड़ा गर्व हुआ कि जिस समय मेसोपोटामिया की सभ्यता, यूनान की सभ्यता और क्रीट की सभ्यता जो है विश्व के अन्य भागों में फैली थी, उस समय भारत के अंदर भी मानव का क्या हो गया था, उदय हो गया था, और एक विकसित सभ्यता ने भारत के अंदर जो है अपना विकास किया था। इससे भारत भी उन देशों की श्रेणी के अंदर आने लगा जिसका जो अतीत है वो काफी क्या था, पुराना। यानी कि हड़प्पा सभ्यता एक भारतीय इतिहास के लिए लैंडमार्क बन गई, एक बहुत महत्वपूर्ण यह घटना थी, और इस घटना ने जो है भारतीय अतीत को बड़ा गौरवान्वित महसूस करवाया। और आज हम बड़ा फख्र के साथ कह सकते हैं कि भारतीय इतिहास जो है इतने वर्ष पुराना है। तो आज इस पाठ के अंदर हम उसी हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानेंगे कि उस हड़प्पा सभ्यता को हमने कैसे पहचाना, उस हड़प्पा सभ्यता के जो अवशेष हैं उनसे हमने किस प्रकार अतीत को जानने के लिए प्रयत्न किए थे। इस पूरे पाठ के अंदर हम वही चीज़ देखेंगे, कौन-कौन सी ऐसी वस्तुएं थी जिनके जरिए हमने हड़प्पा सभ्यता को जानने का जो है प्रयत्न किया। तो आइए अब हम हमारे इस पाठ की शुरुआत करते हैं, ईंट, मनके और अस्थियां। तो जो हड़प्पा सभ्यता है वहां पर एक महत्वपूर्ण पत्थर मिलता है, जो पत्थर का नाम था सेलखड़ी। ये बड़ा मुलायम पत्थर होता था और इसी से क्या बनती थी, मुद्राएँ बनती थी। जो हम सिक्के जो हम देखते हैं, ये हड़पाई मोहर आपको जो दिखाई दे रही है यहाँ पर, ये हड़पाई मोहर जो उस समय की जो सेलखड़ी का जो पत्थर होता था बड़ा मुलायम होता था और उसके ज़रिए जो है यहाँ पर मुद्राएँ बनाई जाती थी, मोहरें बनाई जाती थी। उसके बाद इस मोहर के ऊपर आप चित्र देखेंगे, यहाँ एक मछली का चित्र जो है बना हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको एक सांड दिखाई दे रहा होगा। तो प्राचीन काल के अंदर जो भी मोहरें बनती थी उनके ऊपर जो है चित्र अंकित हो, किए जाते थे, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता की जो लिपि थी वो क्या थी, चित्रात्मक थी, यानी कि अक्षरों का इस्तेमाल नहीं किया जाता था, चित्रात्मक लिपि थी, चित्रों का यहाँ पर क्या किया जाता था, इस्तेमाल किया जाता था। तो इसी प्रकार हड़प्पा सभ्यता के अंदर हमें अवशेष मिले, जहाँ पर मानव रहता है, मानव के द्वारा उपयोग की गई चीजें हैं। उपयोग क्या करता है, आवास, वो घर बना करके रहता है। उस टाइम में अपने जो है महत्वपूर्ण जो है अनाज को रखने के लिए वो भांडों का इस्तेमाल करता था, आभूषण का उपयोग करता था, वो औजारों का उपयोग करता था, वो मोहरों का उपयोग करता था। तो ये सारी की सारी वो पुरा वस्तुएँ हैं जिन वो पुरातात्विक साक्ष्य हैं जिनके जरिए जो है हम हड़प्पा सभ्यता के विषय में क्या करते हैं, जानते हैं। उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ एक छोटा सा पॉइंट हमारे पास है कि जो परिभाषिक जो शब्द है स्थान और काल है। हड़प्पा सभ्यता का जो नामकरण मैंने अभी आपको बताया था कि सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा संस्कृति कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले ये हड़प्पा नामक नगर की खोज हुई थी, इसलिए इसका नाम हड़प्पा सभ्यता रखा गया। लेकिन बाद में मोहनजोदड़ो मिला, चौहदड़ो, लोथल, कालीबंगा, तो और बहुत से स्थान मिलने के कारण जो है फिर हड़प्पा सभ्यता इसका नाम जो है उचित नहीं लगा। तो फिर ये सारे के सारे जो स्थान है वो सिंधु नदी के किनारे थे। किस नदी के किनारे थे? सिंधु नदी के आसपास थे। सिंधु नदी के आसपास का क्षेत्र होने की वजह से फिर इस सभ्यता का नाम रख दिया गया सिंधु घाटी सभ्यता। तो पुरातत्वविद जो है यहाँ संस्कृति का जो उपयोग है वो पुरावस्तुओं के समूह के लिए करते हैं, जो विशिष्ट शैली के होते थे। तो हमें यहाँ पर मोहरें मिली हैं, बाट मिली हैं, पत्थर के फलक मिले हैं, पकी हुई ईंटें हमें मिली हैं और ये वस्तुएँ हमें अफगानिस्तान से, जम्मू कश्मीर से, बलूचिस्तान और गुजरात जैसे क्षेत्र से मिली हैं, जो एक दूसरे से बहुत लंबी दूरी के ऊपर क्या थे, स्थित थे। तो इस सभ्यता का जो नामकरण है वो हड़प्पा नामक स्थान की वजह से किया गया था और इसका जो काल का निर्धारण है वो हम मानते हैं 2600 से लेकर के 1900 ईसा पूर्व तक। कब तक माना जाता है? 2600 ईसा पूर्व से लेकर के 1900 ईसा पूर्व के बीच के अंदर जो है ये सभ्यता जो है विकसित हुई थी। और इस सभ्यता के कुछ चरण भी रहे हैं। वो चरण कौन-कौन से थे? एक तो आता है आरंभिक, जब इसकी शुरुआत हुई थी।
एक आ जाता है इसका विकसित, जब ये पूर्ण अपने चरम के ऊपर थी, और एक आता है उसका परवर्ती, परवर्ती हड़प्पा काल। तो आरंभिक जो हड़प्पा काल है, विकसित जो है हड़प्पा सभ्यता है या पर, परवर्ती जो है सभ्यता है, तो शुरुआती दौर के अंदर जब आरंभिक अवस्था में आई थी और प्रवर्ती व्यवस्था के अंदर आई थी, यानी कि जो आरंभिक व्यवस्था थी उसके बाद की जो व्यवस्थाएं थी और उसके बाद की जो व्यवस्था थी वो क्या थी, विकसित व्यवस्था थी। तो तीन प्रकार से हम इसके अध्याय को क्या करते हैं, समझते हैं। ये आप इन चित्रों में देख भी रहे होंगे, बाट, मनके और ये फलक हैं। ये मैं थोड़ा सा बता भी देता हूं आपको, ये तो फलक हैं, ये आपको मनके यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे, ये आपको बाट यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। ये बड़ी महत्वपूर्ण चीजें थी जो हमें हड़प्पा सभ्यता के दौरान मिली है। ये आप देख भी सकते हैं यहाँ पर, ये जो झेलम, रावी, व्यास, ये सिंधु नदी है, उसके बाद में मोहनजोदड़ो है, कोटदीजी है, चौहदड़ो है, धोलावीरा है, नागेश्वर है, लोथल और रंगपुर है, बनावाली और कालीबंगन है, राखीगढ़ी और मिथाथल है, ये हड़प्पा सभ्यता है। ये सारी की सारी जो सभ्यताएं हैं आपको सिंधु नदी और उसके किनारे या उसके इर्द गिर्द ही क्या है फैली हुई मिलेंगी। यहाँ पर कुछ एक ऐसे शब्द दिए गए हैं जिनका हमारे लिए जानना बहुत जरूरी हो जाता है। आप बी और सी, यानी कि इसका अर्थ होता है बिफोर क्राइस्ट, बिफोर क्राइस्ट इसको बोलते हैं ईसा पूर्व, यानी कि ईसा मसीह के जन्म से पहले जो घटनाएं घटित हुई थी उनको ईस्वी से, ईसा पूर्व से किया जाता है। ये यहाँ भी आप देख सकते हैं बीसी, बिफोर क्राइस्ट। और उसके बाद की जो हमारे पास जो गणना होती है उसको बोला जाता था एडी। एडी का अर्थ होता था एनो डोमिनी, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के बाद, यानी कि ईसा मसीह का जो जन्म है उस स्थान को जो है जीरो मान लिया जाता है, जीरो वर्ष मान लिया जाता है। उससे पहले जो घटनाएं घटित हुई है उसको ईसा पूर्व और उससे बाद की घटनाओं को क्या बोला जाता है, ईस्वी बोला जाता है। उससे बाद की घटनाओं को क्या बोला जाता है, ईस्वी बोला जाता है। तो एनो डोमिनी जो दो दोनों शब्द हैं ये लेटिन भाषा के शब्द है। तो इसका तात्पर्य क्या होता है, ईसा मसीह के जन्म से। एनो डोमिनी का मतलब क्या था, ईसा मसीह के जन्म से। तो आजकल एडी की जगह सीई का भी इस्तेमाल किया जाता है। किसका इस्तेमाल किया जाता है, सीई। सीई का मतलब होता है कॉमन एरा। क्या अर्थ होता है इसका, कॉमन एरा। सी शब्दों का भी इस्तेमाल किया जाता है, बी, उसके बाद में बीसीई का भी इस्तेमाल किया जाता है, बिफोर कॉमन एरा। तो इन शब्दों के जरिए जो है हम ये जानने का प्रयत्न करते हैं कि इतिहास का जो वर्गीकरण है उसको किस प्रकार जो हम काल के अंदर निर्धारित करें। तो प्राचीन काल के अंदर अगर हम इसको लेकर के चलते हैं तो बहुत लंबा इतिहास हो जाता है, तो उसको हम ईसा मसीह के जन्म से पहले का ले लेते हैं और ईसा मसीह के जन्म का क्या ले लेते हैं, बाद का ले लेते हैं।
अब हम यहाँ बात करते हैं, प्रारंभ करते हैं हड़प्पा सभ्यता का। तो मैंने अभी आपसे बात की थी कि जो हड़प्पा जो सभ्यता है उससे पहले भी बहुत सी संस्कृतियाँ जो है विश्व के अंदर अस्तित्व में आई थी और ये संस्कृतियाँ जो है उस टाइम में बड़े बड़े घड़े बनते थे जिनको मर्द भांड बोला जाता था। क्या बोला जाता था? मर्द भांड। और ये काले भी होते थे, लाल भी होते थे। तो उनके आधार पर जो है मर्द भांडों की इनकी विशेषताओं के आधार पर भी संस्कृतियों के नामकरण यहाँ पर किए जाते थे। तो इस संदर्भ के अंदर हम उस समय की जो कृषि व्यवस्था है, उस समय का जो पशुपालन या कुछ जो शिल्पकारी लोगों ने अपने हाथ से जो मोहरें बनाई हैं या फिर उन्होंने अपनी इमारतें बनाई हैं या बाट का निर्माण किया है या मूर्तियों का निर्माण किया है, तो उन साक्ष्यों के आधार पर मनके भी बनाए जाते थे। उनके आधार पर हमें ये पता लग जाता है कि यहाँ पर बस्तियाँ जो है अस्तित्व में रही होंगी। और बस्तियाँ जो है उस प्राचीन काल के अंदर बड़ी छोटी होती थी और बड़े आकार की संरचनाएँ हमें खुदाई के दौरान बहुत कम मिली हैं और कुछ स्थलों के ऊपर हमें जो है जलाए जाने के भी संकेत मिले हैं। अन्य स्थलों के ऊपर हमें जो है त्याग की, की, की हुई वस्तुएँ भी मिली हैं। तो ऐसा प्रतीत होता है कि जो प्रारंभिक जो हड़प्पा सभ्यता है और हड़प्पा सभ्यता के बीच के अंदर जो है क्रम भंग था कि शुरुआत की जो हड़प्पा सभ्यता थी उसका प्रचलन हुआ और वो समाप्त हो गई। उसके बाद में जो है नई हड़प्पा सभ्यता ने क्या लिया, जन्म लिया। उसके बाद में यहाँ कुछ एक बस्तियों की संख्या यहाँ दी गई है, बहुत बार ये पूछी भी जाती है। अगर हम सिंध और चोलिस्तान के अंदर जो बस्तियों की संख्या वो सबसे ज़्यादा मिली है, जो पाकिस्तान में 106 और दो सौ उनतालीस, प्रारंभिक हड़प्पा स्थल बावन मिले हैं सिंध में, चोलिस्तान में सैंतीस मिले हैं, विकसित हड़प्पा स्थल पैंसठ है और वहाँ 136 मिले हैं। नए स्थलों पर विकसित हड़प्पा सभ्यता तैंतालीस है और 132 है। त्यागे गए जो हड़प्पा स्थल है वो उनतीस है। त्यागे का मतलब मैं आपको ये बता देता हूँ कि जहाँ पर मानव रहा उसके बाद में वहाँ पर जो प्राकृतिक जो संसाधन थे जब वो समाप्त हो गए तो उसने उस स्थान को छोड़ दिया और अन्य स्थान पर जाकर के वो बस गया। ऐसे स्थानों को त्यागा गया स्थान कहते हैं। विकसित स्थान वो होता है जहाँ पर प्राचीन काल में ही मानव का उदय हुआ और उसके बाद में उसने उसी स्थान को क्या कर लिया, विकसित कर लिया, उसी स्थान को उसने बड़ा कर लिया, उसने उस स्थान को कभी भी क्या नहीं किया, छोड़ा नहीं। तो उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट आता है वो आता है निर्वाह के तरीके। मतलब हड़प्पा सभ्यता के जो लोग हैं वो अपना जीवन यापन कैसे करते थे। तो प्राचीन काल के अंदर तीन चार महत्वपूर्ण चीजें थी। एक तो थे पेड़ पौधे, पेड़ पौधों से जो भी कुछ उनको खाने को मिल जाता था उससे वो अपना जीवन यापन कर लेते थे। दूसरा था मछली पकड़ते थे। मछली यानी कि वो कहाँ रहते थे, नदी के किनारे रहते थे। नदी के जल के अंदर जो मछलियां होती थी उनको क्या कर लेते थे, वो पकड़ लेते थे। और तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है, शिकार कर लेते थे। उनके आसपास के जो जानवर होते थे उनका क्या कर लिया जाता था, शिकार कर लिया जाता था। उसके बाद में जैसे जैसे मानव का अस्तित्व बढ़ा तो फिर उन्होंने अनाज उगाना शुरू कर दिया।
क्या शुरू कर दिया? अनाज। क्योंकि हमें बहुत से स्थानों से अनाज के दाने मिले हैं, जुते हुए खेत के साक्ष्य हमें जैसे कालीबंगा से मिले हैं, कई जगह पर हमें हल, जो मिट्टी के हल बने हुए उनके चित्र मिले हैं। तो उससे हमें ये पता लग जाता है कि ये लोग जो है खेती करना भी क्या कर गए होंगे, सीख गए होंगे। ये महत्वपूर्ण तरीके थे उनके। और उसके बाद पांचवा तरीका था उनका संग्रहण कर लेना, जो अन्न वो पैदा करते थे और आने वाली ऋतु में जब तक अनाज पैदा करने की स्थिति नहीं होती थी तब तक वो उसी अन्न के सहारे अपना जीवन यापन करते थे। इसके अलावा पशु पालते थे ये लोग। क्या करते थे? पशु भी पालना शुरू कर दिया था इन्होंने। दुधारू पशु थे, खेती करने के लिए भी पशुओं का इस्तेमाल किया जाता था, मांस के लिए भी पशुओं का क्या किया जाता था, इस्तेमाल किया जाता था। ये वो छह ऐसे प्रकार हैं जिनके जरिए जो है हड़प्पा सभ्यता के लोग क्या करते थे, अपना जीवन यापन करते थे। और ये मैंने अभी आपको बताया भी है कि पशुपालन करते थे, वो हमें कैसे पता लगा कि भैंस जो है, भेड़ बकरी जो है, सुअर जो है, उनकी हड्डियाँ वहाँ पर मिली है। तो उन हड्डियों से हमें पता लगता है कि ये लोग शिकार भी करते रहे होंगे। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास जो पॉइंट आता है वो आता है हमारे पास कृषि प्रौद्योगिकी। कृषि प्रौद्योगिकी का मतलब यहाँ क्या होगा, जो खेती की जाती थी उसके अंदर किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता था। तो इसकी वैसे हमें विस्तृत जो है जानकारी तो नहीं मिलती है, लेकिन मैंने अभी आपको थोड़ा सा अभी बताया कि कालीबंगा के अंदर जुते हुए खेत मिले हैं हमें, उससे हमें पता लगता है कि ये लोग जो है उस समय हल के जरिए जो है ज़मीन की जुताई करते होंगे। इसके अलावा ये देखिएगा आप, ये बैल, पक्की मिट्टी का जो है बैल बना हुआ है, इसका इससे हमें पता लगता है कि इस बैल का इस्तेमाल हल जोतने के लिए वो लोग करते होंगे, यानी कि पुरातत्वविद ये मानते हैं। इसके अलावा जो चोलिस्तान है या फिर बनावाली है, वहां से मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था कि मिट्टी के हल मिले हैं, मिट्टी के क्या मिले हैं, हलों हल मिले हैं। तो उससे ये पता चलता है कि ये लोग हल के बारे में क्या करते थे, जानते थे। तो जुते हुए खेत के साक्ष्य के आधार पर दूसरा क्या होता था, खेत के अंदर जो हल की रेखा, जुता हुआ जो हल खेत हमें मिला है कालीबंगा में, उसके अंदर क्या था, जो लाइनें होती थी एक दूसरे को समकोण पर काटती हुई नजर आती थी। इससे हमें पता लगता है कि दोनों दिशाओं के अंदर ये लोग क्या करते थे, बुआई करते थे। एक साथ जो है दो या दो से अधिक फसलें भी ये लोग उगा लेते थे, क्योंकि प्राचीन काल के अंदर एक खेत के अंदर ही सभी प्रकार की फसलों को क्या किया जाता है, बोया जाता है। तो फसलों की कटाई के लिए उपयुक्त हमें जो है हसिया यानी कि दराती हमें मिली है, उसका भी हमने प्रयास किया है। और लोग लकड़ी के हत्थों के अंदर बिठाए गए पत्थर के फलकों का प्रयोग करते थे, धातु के औजारों का प्रयोग करते हुए भी ये लोग हमें क्या करते हैं, नजर आते हैं। और कुछ स्थान ऐसे भी है जहां सिंचाई के लिए नहरें बनाई गई है। ये प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं उस जगह का नाम लिख रहा हूं जहां से हमें नहरों के अवशेष मिले। अफगानिस्तान के अंदर ये जगह है सोरतुगई, यहाँ पर जो है नहरों के अवशेष मिले। इससे पता लगता है कि ये लोग जिन क्षेत्रों के अंदर पानी की कमी होती थी वहां पर नहरों के जरिए भी क्या किया जाता था, पानी ले जाया जाता था। कुओं से भी जो है ये जल की क्या करते थे, प्राप्ति करते थे सिंचाई के लिए। तो धोलावीरा के अंदर जलाशय, जलाशय जो है हड़प, हड़प्पा सभ्यता के अंदर एक स्थान है धोलावीरा गुजरात के अंदर, उससे भी हमें यह संकेत मिला है कि ये लोग जो है जलाशयों का निर्माण करते थे और वहां पर जल को इकट्ठा किया जाता था, जो बाद में खेती के लिए क्या करते थे ये लोग उपयोग करते थे। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा यहाँ पॉइंट आता है वो है मोहनजोदड़ो। एक बहुत व्यवस्थित नगर था, नियोजित शहरी केंद्र था हड़प्पा सभ्यता का, सिंधु घाटी सभ्यता का। उसके बारे में हमारी आगे की कक्षा में अध्ययन करेंगे। Thank you.
Take control.